पूर्व सांसद आनंद मोहन के गांव में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को आमंत्रण मिलने पर बिहार महागठबंधन में घमासान मच गया है। RJD और JDU के नेता आमने सामने हो गए हैं। बाहुबली आनंद मोहन के पिता एवं स्वतंत्रता सेनानी राम बहादुर सिंह की मूर्ति का 27 अक्टूबर को सहरसा जिले में उनके पैतृक गांव में अनावरण होना है। इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को आमंत्रित किया गया है। हालांकि सीएम की ओर से अभी इस कार्यक्रम में जाने की पुष्टि नहीं की गई है, मगर इस पर लालू प्रसाद यादव के करीबी माने जाने वाले RJD mlc sunil singh ने आपत्ति जताई है। इसके बाद JDU महासचिव निखिल मंडल ने sunil singh को आग भड़काने वाला नेता करार दिया है। rjd mlc एवं बिस्कोमान के अध्यक्ष sunil kumar singh ने सोमवार को Facebook पर पोस्ट किया। उन्होंने कहा कि इस साल संसद रत्न सम्मान पाने वाले महागठबंधन के उत्कृष्ट एवं अव्वल नेता राज्यसभा सांसद मनोज झा का गोईठा के राख से जीभ खींचने वाले भाई साहब के पैतृक गांव में उनका मनोबल बढ़ाने और महिमा मंडित करने के उद्देश्य से जो अपने साहब जी जाने वाले हैं, ये रिश्ता क्या कहलाता है, बूझो तो जाने। कभी नीम नीम, कभी शहद शहद, कभी नरम नरम, कभी सख्त सख्त। बता दें कि पिछले महीने राज्यसभा में RJD सांसद मनोज झा की ठाकुरों को लेकर की गई टिप्पणी पर आनंद मोहन भड़क गए थे। उन्होंने कहा था कि ठाकुरों का अपमान वे बर्दाश्त नहीं करेंगे। इस पर बिहार में जमकर सियासत हुई। RJD के कई नेता आनंद मोहन के खिलाफ खड़े हो गए। खुद RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कहा था कि आनंद मोहन और उनके विधायक बेटे चेतन में अकल नहीं है। mlc sunil singh RJD supremo Lalu के करीबी माने जाते हैं। ठाकुर विवाद के बाद आनंद मोहन की नीतीश कुमार से बढ़ती नजदीकियों को लेकर उन्होंने अब सीएम नीतीश कुमार को आड़े हाथों लिया है। बता दें कि पिछले दिनों आनंद मोहन ने सीएम आवास पर पहुंचकर नीतीश से मुलाकात भी की थी। आनंद मोहन और नीतीश कुमार के रिश्ते पर तंज कसने वाले rjd mlc sunil singh पर JDU ने पलटवार किया है। JDU महासचिव निखिल मंडल ने Facebook पर एक पोस्ट की है और sunil singh का नाम लिए बिना उन्हें अगलगौना बता दिया है। निखिल ने अपने Facebook अकाउंट पर मंगलवार को बिस्कोमान टावर की एक तस्वीर पोस्ट की और लिखा, जितना बड़ा ये टावर है उससे भी बड़ा यहाँ एक अगलगौना रहता है, बूझो तो जाने। बता दें कि sunil singh biscomaun के अध्यक्ष हैं।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।